नमस्कार, मैं Kishan lal, सहायक आचार्य, राजकीय विधि महाविद्यालय Bikaner. विद्यार्थियों, पिछले लेक्चर में हमने c.r.p.c. की धारा दो में विभिन्न परिभाषाओं एवं उसमें अंतर पर अध्ययन किया था। आज हम c.r.p.c. की शेष रही परिभाषाओं का अध्ययन करेंगे। c.r.p.c. की धारा टू ई में उच्च न्यायालय हाई कोर्ट की परिभाषा दी गई है। धारा टू ई में कुल तीन क्लोज हैं। फर्स्ट क्लोज ये प्रावधान करता है कि संबंधित राज्य का हाई कोर्ट उस राज्य का उच्च न्यायालय कहलाएगा, अर्थात राज्य सरकार ने गजट नोटिफाई करके जिस राज्य को हाई कोर्ट की अधिकारिता दी है वह संबंधित राज्य का उच्च न्यायालय का हाई कोर्ट होगा, जैसे Rajasthan, मध्य प्रदेश, यूपी आदि। सेकंड क्लोज में यूनियन टेरिटरी केंद्र शासित प्रदेश के बारे में प्रावधान किया गया है कि ऐसे संघराज्य क्षेत्र के संबंध में जिस पर किसी अन्य राज्य के उच्च न्यायालय की अधिकारिता का विस्तार किया गया है, तो ऐसे संघराज्य क्षेत्र के लिए संबंधित राज्य का हाई कोर्ट उच्च न्यायालय माना जाएगा। यदि किसी संघ राज्य क्षेत्र के लिए अन्य राज्य के हाई कोर्ट का विस्तार नहीं किया गया है तो क्लोज थर्ड के अनुसार उस संघ राज्य क्षेत्र के लिए उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट के अलावा अपील का सर्वोच्च दांडिक न्यायालय उच्च न्यायालय माना जाएगा। विद्यार्थियों, एक राज्य के हाई कोर्ट को एक से अधिक राज्यों के हाई कोर्ट के अधीन भी रखा गया है। उसी प्रकार केंद्र शासित प्रदेश के लिए अन्य राज्यों के हाई कोर्ट की अधिकारिता को विस्तार किया गया है, जैसे चंडीगढ़ के लिए पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट का क्षेत्राधिकार दिया गया है। उसी प्रकार दमन व दीव, दादर नगर हवेली, इन केंद्र शासित प्रदेशों पर बॉम्बे हाई कोर्ट की अधिकारिता प्रदान की गई है। लक्षद्वीप यूनियन टेरिटरी के लिए केरल हाई कोर्ट को अधिकारिता प्रदान की गई है। उसी प्रकार अंडमान निकोबार द्वीप समूह के लिए कोलकाता हाई कोर्ट का क्षेत्रीय विस्तार करके अधिकारिता प्रदान की गई है। सामान्य शब्दों में एक राज्य के लिए या दो से अधिक राज्यों के लिए एक हाई कोर्ट को अधिकारिता दी गई है तथा यूनियन टेरिटरी के लिए अन्य राज्यों की हाई कोर्ट का क्षेत्रीय विस्तार किया गया है। दिल्ली एकमात्र ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जिसका स्वयं का एक उच्च न्यायालय है, अन्य किसी यूनियन टेरिटरी का स्वयं का उच्च न्यायालय नहीं है। नेक्स्ट परिभाषा हम देखते हैं, section two I judicial proceeding, न्यायिक कार्रवाई। संहिता की धारा टू आई में न्यायिक कार्रवाई को परिभाषित किया गया है, जिसके अनुसार ऐसी कार्रवाई जिसके अनुक्रम में साक्ष्य वैध रूप से शपथ पर लिया जाता है या लिया जा सकता था, अर्थात न्यायिक कार्रवाई वह होगी जिसमें ऑन ओथ एविडेंस ली जाती है या ली नहीं गई है लेकिन लिया जा सकता था, तो ऐसी कार्रवाई न्यायिक कार्रवाई कहलाएगी। भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर न्यायिक कार्रवाई पर लागू होती है, अन्य कार्रवाई पर लागू नहीं होता है। न्यायिक कार्रवाई में जांच और विचारण दोनों शामिल होते हैं, लेकिन जांच को न्यायिक कार्रवाई माना जाए इसके लिए जांच की प्रकृति, उसके उद्देश्य, उसकी शक्तियों पर विचार करके और यह निश्चित किया जाएगा कि यह न्यायिक कार्रवाई के परिधि में आती है या नहीं। विद्यार्थियों, नेक्स्ट परिभाषा टू जे लोकल जुरिडिक्शन, स्थानीय अधिकारिता। धारा टू जे में यह प्रावधान किया गया है कि किसी न्यायालय या मजिस्ट्रेट के लिए स्थानीय अधिकारिता वह होगी जिसमें वह अपनी संपूर्ण या किन्हीं शक्तियों का प्रयोग करता है। अर्थात कोई भी न्यायालय राज्य सरकार की अधिसूचना द्वारा निर्दिष्ट किसी संपूर्ण या किसी भाग के लिए न्यायालय अपनी शक्तियों का प्रयोग करता है, वह उस न्यायालय की स्थानीय अधिकारिता होगी। अगली परिभाषा section two K metropolitan area, महानगर क्षेत्र। टू के में यह बताया गया है कि महानगर क्षेत्र वे क्षेत्र होंगे जिसकी जनसंख्या दस लाख से अधिक है। धारा आठ में महानगर क्षेत्र के बारे में प्रावधान किया गया है। धारा आठ के अनुसार राज्य सरकार राजपत्र में अधिसूचना प्रकाशित करके ऐसे क्षेत्र या नगर या नगरी जिसकी जनसंख्या दस लाख से अधिक है उसे महानगर क्षेत्र घोषित कर सकती है।
राज्य सरकार अधिसूचना जारी करके उसकी क्षेत्र में और सीमाओं में परिवर्तन कर सकती है, लेकिन ऐसा कोई भी क्षेत्र जो अब महानगर क्षेत्र नहीं रह गया है, जिस तारीख को राज्य सरकार ने अधिसूचना प्रकाशित करके उसे महानगर क्षेत्र की परिधि से हटा दिया गया है, उससे पहले की कार्रवाइयाँ उसी प्रकार संचालित होगी मानो कि वह महानगर है। विद्यार्थियों, सेक्शन टू में महानगर क्षेत्र की परिभाषा के लिए दो वर्ड इसीलिए यूज किए गए हैं कि धारा आठ के अधीन ऐसा क्षेत्र जिसे महानगर क्षेत्र घोषित किया गया है या घोषित समझा गया है, राज्य सरकार को पावर है कि वो ऐसे नगर या नगरी जिसकी जनसंख्या दस लाख से अधिक है महानगर क्षेत्र घोषित कर सकती है और कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास तथा अहमदाबाद इन चार महानगरों को पहले से ही महानगर घोषित समझा माना गया है। अगली परिभाषा है टू एन ऑफेंस। धारा दो एन अपराध की परिभाषा विहित करती है। धारा दो एन के अनुसार ऐसा कार्य या लोप जो तत्समय प्रवृत्त विधि के अधीन दंडनीय बना दिया गया है अपराध है। अर्थात कोई भी व्यक्ति ऐसा एक्ट एंड ओमिशन करता है जो उस समय लागू विधि के तहत दंडनीय है, वह कार्य या लोप अपराध माना जाएगा। तथा इसमें पशु अत्याचार अधिनियम अठारह सौ इकहत्तर की धारा 20 के अधीन किया गया परिवाद भी शामिल है। संहिता की धारा 260 में यह प्रावधान किया गया है कि किन अपराधों का संक्षिप्त विचारण किया जाएगा। उसमें पशु अत्याचार अधिनियम अठारह सौ इकहत्तर की धारा 20 के तहत किया गया परिवाद भी शामिल है। उसी के कारण सेक्शन टू एन में अपराध की परिभाषा में पशु अत्याचार अधिनियम अठारह सौ इकहत्तर के तहत परिवाद को भी अपराध माना गया है। अगली परिभाषा की ओर अध्ययन करने के लिए हम देखेंगे two O, officer in incharge of a police station, police थाने का भारसाधक अधिकारी। धारा टू ए में यह बताया गया है कि पुलिस थाने का भारसाधक अधिकारी कौन होगा। इसमें यह प्रावधान किया गया है कि जब पुलिस थाने का भारसाधक अधिकारी अब्सेंट है या किसी बीमारी और अन्य कारण से अपने कर्तव्य निर्वहन करने में असमर्थ है तो उससे नीचे की पंक्ति का कोई अधिकारी पुलिस थाने का भार साधक अधिकारी हो सकता है, लेकिन कांस्टेबल पुलिस थाने का भार साधक अधिकारी नहीं हो सकता। कांस्टेबल से ऊपर का कोई भी पुलिस अधिकारी पुलिस थाने का भार साधक अधिकारी नियुक्त किया जा सकता है, परंतु राज्य सरकार ऐसा निर्देश दे तो कोई अन्य पुलिस अधिकारी भी पुलिस थाने का भार साधक अधिकारी हो सकता है। अगली परिभाषा section two R sorry section two P place स्थान। धारा टू पी में स्थान के अंतर्गत गृह, भवन, तंबू, यान और जलयान आदि शामिल हैं। अर्थात कोई भी प्लेस उसको माना जाएगा जैसे हाउस, बिल्डिंग, टेंट, व्हीकल और विसल। इन सब में कोई भी अपराध किया जाता है तो वो स्थान शब्द के अंतर्गत आएंगे। नेक्स्ट परिभाषा टू क्यू प्लीडर। संहिता की धारा टू क्यू के अनुसार प्लीडर से तात्पर्य विधि व्यवसाय करने के लिए प्राधिकृत व्यक्ति अभिप्रेत है तथा अन्य कोई भी व्यक्ति जो ऐसी कार्रवाई करने के लिए न्यायालय के द्वारा नियुक्त किया जाता है वो भी प्लीडर माना जाएगा। अर्थात प्लीडर वह है जो विधि व्यवसाय करने के लिए प्राधिकृत है, जिसका नाम अधिवक्ता के रूप में बार काउंसिल में दर्ज है, वो प्लीडर है तथा न्यायालय किसी अन्य व्यक्ति को कार्रवाई करने के लिए नियुक्त करता है तो वो भी प्लीडर समझा जाएगा। प्लीडर पक्षकारों की ओर से न्यायालय में पैरवी करता है, वो प्लीडर कहलाता है। नेक्स्ट परिभाषा टू आर पुलिस रिपोर्ट। धारा टू are में यह प्रावधान किया गया है कि पुलिस रिपोर्ट से तात्पर्य संहिता की धारा एक सौ तिहत्तर के क्लोज टू में पुलिस अधिकारी के द्वारा प्रस्तुत की गई रिपोर्ट पुलिस रिपोर्ट मानी जाएगी। विद्यार्थियों, जब कोई अपराध कमिट होता है, यदि वो दस वर्ष तक या उससे कम से दंडनीय अपराध से संबंधित है तो पुलिस अधिकारी साठ दिन में अन्वेषण पूरा करेगा। यदि वो मृत्यु, आजीवन कारावास से दंडनीय है तो पुलिस अधिकारी नब्बे दिन के भीतर अनुसंधान करेगा और पुलिस रिपोर्ट पेश करेगा। जब किसी पुलिस अधिकारी के द्वारा एफआईआर प्राप्त होने पर या मजिस्ट्रेट के समक्ष परिवाद की दशा में एक सौ छप्पन क्लोज तीन में मजिस्ट्रेट के आदेश के पश्चात पुलिस अधिकारी अन्वेषण करता है, उसके पश्चात पुलिस रिपोर्ट संबंधित अधिकारिता वाले मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत करता है। पुलिस रिपोर्ट में निम्नलिखित अंतर्वस्तु होगी। पुलिस रिपोर्ट में पक्षकारों के नाम और इतला का स्वरूप, इतला कहाँ से मिली है उसका भी ब्रीफ में वर्णन होगा, और उस मामले से परिचित व्यक्तियों के नाम पते, कौन सा अपराध किया गया है और कौन सा प्रतीत होता है उसका भी वर्णन पुलिस रिपोर्ट में किया जाएगा, तथा एक्यूज को क्या अरेस्ट कर लिया गया है, क्या उसे प्रतिभूति सहित या रहित बॉन्ड पर छोड़ा गया है, क्या उसे जेसी जुडिशल कस्टडी में भेजा गया है, यदि कोई महिला पीड़ित है जिसके साथ में कोई रेप या महिलाओं के विरुद्ध अपराध हुआ है तो उसकी मेडिकल रिपोर्ट आदि पुलिस रिपोर्ट में संलग्न करके प्रसंज्ञान लेने वाले अधिकारिता के मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया जाता है। नेक्स्ट परिभाषा सेक्शन टू you public prosecutor, लोक अभियोजक। संहिता की धारा टू you में लोक अभियोजक की परिभाषा के संदर्भ में यह प्रावधान किया गया है कि लोक अभियोजक ऐसा व्यक्ति है जो संहिता की धारा 24 के अधीन नियुक्त है या लोक सेवक के निर्देशों के अधीन कार्य करने वाला कोई भी व्यक्ति है, वह भी लोक सेव लोक अभियोजक माना जाएगा। धारा 24 में लोक अभियोजक के बारे में प्रावधान किए गए हैं। लोक अभियोजक का मुख्य कार्य राज्य सरकार की ओर से अभियोजन, अपील व अन्य कार्रवाई का संचालन करना है। प्रत्येक हाईकोर्ट के लिए केंद्र सरकार या राज्य सरकार उस उच्च न्यायालय से परामर्श करने के पश्चात पैरवी करने के लिए एक लोक अभियोजक या एक से अधिक अपर लोक अभियोजक नियुक्त कर सकती है। उसी प्रकार केंद्र सरकार, जहां केंद्र की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार है, अर्थात केंद्र के न्यायालय हैं, उन जिलों और स्थानीय क्षेत्रों के लिए किसी वर्ग या मामलों के संचालन के लिए लोक अभियोजक या एक से अधिक अपर लोक अभियोजक केंद्र सरकार के द्वारा नियुक्त किया जाता है और प्रत्येक जिले के लिए राज्य सरकार लोक अभियोजक एवं अपर लोक अभियोजक नियुक्त करेगी। जिला मजिस्ट्रेट सेशन न्यायालय से परामर्श करके ऐसे व्यक्तियों का एक पैनल तैयार करता है जो वांछित योग्यता धारण करते हैं और उन्हीं पैनल में से लोक अभियोजक की नियुक्ति की जाएगी। लेकिन जहां पर पब्लिक प्रोसिक्यूशन का रेगुलर कैडर, लोक अभियोजक का नियमित काडर है, तो ऐसी नियुक्ति नियमित काडर में से ही की जाएगी। यदि नियमित काडर में योग्य व्यक्ति उपलब्ध नहीं है तो जिला मजिस्ट्रेट के द्वारा तैयार किए गए पैनल से लोक अभियोजक की नियुक्ति की जाएगी। लोक अभियोजक की योग्यता, ऐसा व्यक्ति जिसे सात वर्ष तक विधि व्यवसाय का अनुभव है उसे लोक अभियोजक या अपर लोक अभियोजक नियुक्त किया जा सकता है तथा किसी विशेष वर्ग के मामलों में विशेष लोक अभियोजक के लिए दस वर्ष तक वकालत का अनुभव है उसे विशेष लोक अभियोजक नियुक्त किया जा सकता है। विद्यार्थियों, आज हमने संहिता की मुख्य मुख्य परिभाषाओं में अवलोकन किया, जिसमें सेक्शन टू एस में पुलिस स्टेशन की भी इम्पोर्टेंट परिभाषा है। धारा टू एस पुलिस थाना, टू एस के अनुसार ऐसी कोई चौकी या स्थान जिसे राज्य सरकार के द्वारा थाना घोषित किया गया है और राज्य सरकार के द्वारा कोई स्थानीय क्षेत्र भी अगर निर्दिष्ट किया गया है तो वो पुलिस थाना माना जाएगा। अर्थात राज्य सरकार ने किसी चौकी या स्थान को पुलिस थाना घोषित किया है तो वो पुलिस थाना होगा, या कोई अन्य स्थान को पुलिस थाना के रूप में निर्दिष्ट किया है तो उसे पुलिस थाना माना जाएगा। अंतिम परिभाषा टू डब्ल्यू ए विक्टिम, आहत व्यक्ति। आहत यानी पीड़ित व्यक्ति, इस परिभाषा को 2009 के अमेंडमेंट के द्वारा इसमें शामिल किया गया था। आहत से ऐसा व्यक्ति अभिप्रेत है जिसे किसी कार्य या लोभ के कारण हानि या क्षति हुई है और जो अभियुक्त व्यक्ति पर आरोप लगाता है अर्थात ऐसा कोई व्यक्ति जो अभियुक्त व्यक्ति पर आरोप लगाता है कि उसके कार्य या लोभ के कारण उसे कोई हानि या क्षति हुई है, वह आहत माना जाएगा। और ऐसे विक्टिम पर्सन में के अंतर्गत उसके संरक्षक और विधिक वारिस भी शामिल है, अर्थात आहत व्यक्ति खुद और उसके गार्जियन एंड लीगल हेयर उसमें शामिल माने जाएंगे। विक्टिम के कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं संक्षेप में वर्णन करेंगे। सेक्शन टू डब्ल्यू ए में आहत की परिभाषा दी गई है तथा धारा 24 क्लोज 8 सेक्शन 24 क्लोज 8 में परंतुक में यह प्रावधान किया गया है कि आहत व्यक्ति अपने मामले में पसंद का अधिवक्ता नियुक्त कर सकता है। उसी प्रकार धारा तीन सौ सत्तावन ए में विक्टिम कंपनसेशन स्कीम आहत प्रतिकर योजना का प्रावधान किया गया है। तीन सौ सत्तावन ए के अनुसार राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों आपस में समन्वय करके केंद्र सरकार एक स्कीम के तहत एक कोष का गठन करेगी जिसे आहत प्रतिकर स्कीम कहेंगे। इसमें न्यायालय द्वारा पीड़ित को मुआवजे के रूप में जो प्रतिकर की राशि के लिए सिफारिश की जाती है वह राशि राज्य या जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के द्वारा प्रदान की जाएगी। चाहे अभियुक्त अज्ञात हो या दोषमुक्त हो, वह इस स्कीम के तहत प्रतिकर के लिए आवेदन कर सकता है। ऐसा प्राधिकरण दो माह में जांच पूरी करके और प्रतिकर प्रदान करता है। तीन सौ सत्तावन ए में आहत प्रतिकर योजना Lakshmi versus Union of India writ petition में उच्चतम न्यायालय के द्वारा दिए गए निर्णय के कारण 2009 में संशोधन करके प्रावधान किया गया है और आहत का प्रावधान धारा तीन सौ बहत्तर में किया गया है अपील संबंधी प्रावधान में। धारा तीन सौ बहत्तर में प्रावधान है कि इस संहिता में उपबंधित प्रावधानों के सिवाय अन्य अपील नहीं होगी, लेकिन आहत व्यक्ति अपीलेट न्यायालय में जहाँ पर सामान्यतः अपील होती है, अपील प्रस्तुत कर सकता है यदि अभियुक्त व्यक्ति को दोषमुक्त कर दिया गया हो या अभियुक्त को न्यूनतम अपराध के लिए दोष सिद्ध किया गया है या पीड़ित व्यक्ति को अपर्याप्त प्रतिकर अनसफिशिएंट कंपनसेशन प्रदान किया गया है, तो ऐसा आहत व्यक्ति संहिता में प्रावधान न होते हुए भी अपीलीय न्यायालय में अपील प्रस्तुत कर सकता है। ये आहत व्यक्ति को अपील का अधिकार 2009 के अमेंडमेंट के द्वारा प्रदान किया गया है। आज के इस लेक्चर।